रामराम किसन भाइयो आज में लेका आया हूं आपको गोरा जीक का निंबाड़ा जहाँ पर हमने नीम्भु का बगीचा लगाया है संकर्जी कुमार के कि त संकर जी कुमार के यहां चलते हैं है पुद्ध मरें सब्सक्राजी में और कुमाले पटफ्ण हूं नवंबर दिसंबर के अंदर इसकी फ्रोटिंग चलो हो जाएगी और अगले मतलब गर्मियों में मतलब इनको फल पक कर त्यार बिल जाएगा मतलब करीबन 15-16 महिने के अंदर इनको निम्बू मिल जाएगा इनको कमलेज जी के बिजनिस भी ही है इनके मतलब सोड़ा सिकेंज का टेम्पू है और इनको मतलब निम्बू की बहुत ज़्यद आफसकता होती है तो इनसे हमारी मुलाकात हुई तो हमने इनको इराय दी कि यह वाला निम्बू आप लगाईए और आपको गारेंटी के साथ अगले साथ अगले 15-16 महिने के अंदर हम इनको निम्बू तेयार करना बहुत मुश्किल काम है और यह क्या पहले से इसका तना मतलब पहले से टाचा बड़ा है मजबूत है तो यह मतलब अब जैसे गर्मी आएगी फरवरी मार्च तो फरवरी मार्च से इसकी हाइट स्कीड इतनी सांदार बड़ेगी कि मतलब आपको मतलब यह 10-12 महिने के आपको लेकर दिखाएंगे तो अगर किसी का मानस बन रहा है तो यह पोदा कोश्टली जरूर है लेकिन आपको इंतजार नहीं कराएगा कि निम्बू कब आएंगे यह मतलब 15-16 महिने में में आपका प्रडॉक्शन चालू करने वाला पोदा है तो किसी का वीचार बन रहा है कि निम्बू लगाने का तो यह बड़ी हैट वाली लगाई आप जो बहुत फास्ट इंपूर्मेंट देंगे हम सिरी सावरे बायो प्लाइंट टेक बड़ी हैट वाली यह पोदे लगाते हम लोग छोटी हैट वाले हमने नहीं लगाते कि उसमें दीक रेक बहुत लग जाती है तो इस बड़ी हैट में क्या यह तकलिफ नहीं आती है क्योंकि पहले से पोदे की हैट अच्छी होती है और पोदे की जो हम लाते है उस बेक का वजन भी दस बारे किलो होता है तो बहुत फास्ट इंपूर्मेंट है तो जिस किसी किसान बायों का आपका विच करेंगे और करीब मतलब जद ज़्यादा एट साल केंदा हम इसका प्रोड़ोक्शन के जालो बर बोड़ीजित कि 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 झाल झाल